पिछले कई दिनों से ये खबर काफी सुर्खियों में है कि सूपस्टार खेसारी लाल यादव 2019 में होने वाले चुनाव में बिहार के महराज गंज से चुनाव लड़ सकते हैं लेकिन हाली में एक चानल को दिये गए इंटर्वियो में खेसारी लाल यादव ने इस खबर को ले कर एक बड़ा बयान दिया है खेसारी ने कहा कि मुझे हर पॉलिजिकल पार्टी से ओफर आ रहे हैं लेकिन मैं अभी राजनीती में आना नहीं चाहता लेकिन अगर मेरे दर्शक जो मुझे बहुत प्यार करते हैं अगर उन्होंने चाहा कि मैं अपने गाव महराज गंजे से चुनाव लड़ू तो मैं अपनी पत्नी चंदा को सीट से चुनाव लड़वाऊंगा और मैं अपनी पत्नी का पूरा सपोर्ट भी करूँगा प्रधार मंत्रे नरिंद्र मोदी के बारे में पूचने पर खिसारी लाल यादफ ने कहा मैं मोदी जी को बहुत मानता हूँ वे जो भी कार्य कर रहे हैं वो बहुत अच्छा कर रहे हैं आपको बता दें कि पिछले दिनों खिसारी आरजेडी प्रमूख लालू प्रसाद यादव के घर भी पहुचे थे जहां उन्होंने राबडी देवी से मुलाकात की हुआ है